वैवाहिक जीवन में खुश होना है तो झूठ बोलना पड़ेगा। देखो कैसा झूठ बोलना पड़ता है, उसके बारे में आज बातचीत करेंगे। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्त हूँ। महाराष्ट्र में पिछले सैंतीस साल से अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ। शादीशुदा लोग काफ़ी झूठ बोलते रहते हैं। झूठ बोलना अच्छा बुरा उसमें हम नहीं जाएंगे, मगर झूठ बोले तो संबंध ठीक रहते हैं और झूठ नहीं बोले तो संबंध बिगड़ जाएंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि वैवाहिक जीवन में शादी में झूठ बोलना पड़ता है। अब कैसे झूठ, फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। तो जब आप घर पे लेट जाते हैं, वाइफ बोलती है कि शाम को सात बजे घर पे आइए, मैं आपकी राह देखूंगी, दिन में बहुत बोर हो जाती हूँ, आप जल्दी आ जाओ। आप बोलते हैं यस मैं बिल्कुल जल्दी आ जाऊँगा, सात बजे आ जाऊँगा, और आप सात बजे जाते नहीं हैं। अब सात बजे आते नहीं हैं तो फिर भाई वही झूठ बोलना पड़ता है कि नहीं मुझे बॉस ने रोक लिया, ऑफिस में बहुत ज़्यादा काम था, फिर वो गाड़ी बिगड़ गई, या फिर तबीयत ख़राब हो गई, डॉक्टर के पास में गया था, मतलब ऐसा कुछ तो भी झूठ बोलना पड़ता है। एक्चुअली आप घूम रहे थे दोस्तों के साथ में या और किसी के साथ में, तो झूठ बोलना पड़ता है, और झूठ नहीं बोले तो झगड़ा हो जाएगा। आपको अच्छी चाय लगी या नहीं लगी, या नाश्ता या भोजन जो भी उसने खाना पकाया है आपको अच्छा नहीं लगा, तभी भी झूठ बोलना पड़ता है कि नहीं नहीं बहुत अच्छी है चाय, वाह वाह बहुत अच्छी है, क्या ऐसी तो चाय कभी पी नहीं है, या ऐसा तो खाना, बस ऐसी सब्जी तो बनी नहीं है, बस तुम्हारे हाथ की सब्जी तो बहुत बढ़िया लगती है। और ये नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा, देखो मैं इतना दिन भर काम करती हूँ, कोई कदर ही नहीं है, कोई आप मेरी तारीफ़ ही नहीं करते, कुछ बोलते ही नहीं हो, मतलब इस तरह का चिड़चिड़ापन चालू हो जाएगा कि मैं दो घंटे से तीन घंटे से खाना बना रही हूँ, आपको तो कोई कदर ही नहीं है, ऐसा वो बोल देंगे और फिर झगड़ा हो जाएगा। फिर आपको उसको कोई गिफ्ट देना है, बर्थडे है या कुछ तो भी उसको प्रेजेंट देना है, या मैरिज एनिवर्सरी है उसमें प्रेजेंट देना है, या उसके मायके का कोई आया उसके लिए कुछ तो भी गिफ्ट लेके जाना है, कुछ भी करना है, तो फिर आप क्या करोगे, आपके पास में तो पैसे नहीं है। फिर आप क्या करेंगे, आप कहीं से पैसे उधार लेंगे, बोलेंगे नहीं कि मैंने उधार लिया करके, बोलेंगे नहीं नहीं मुझे है ना इंसेंटिव मिल गया और इंसेंटिव मिला इसलिए मैंने ये लाया हुआ है करके। ऐसे झूठ बोलना ही पड़ता है। कुछ अच्छा ड्रेस वो पहनती है, पहराव अच्छा करती है, अच्छा मेकअप कर लेती है, तो बस आपको अच्छी दिखी भी नहीं तो बोलना पड़ता हाँ तू अच्छी दिख रही है, बहुत अच्छी दिख रही है, स्मार्ट दिख रही है वगैरह वगैरह, सौ लड़कियां तेरे सामने फीकी पड़ जाएंगी, ऐसा आपको बोलना पड़ेगा। कभी आपने ठहरा हुआ है कि पार्टी में जाना है, कोई रिसेप्शन में जाना है, शादी में जाना है, वो शाम को जाना है, घर में तैयार होकर बैठी है, सज धज कर बैठी हुई है, आप घर पे जाते हो तो आपको बोलना ही है कि वाह क्या दिख रही है तुम, एकदम सज धज के बैठी हुई है, क्या स्मार्ट दिख रही है। अभी पार्टी में जाएंगे ना लोग तुमको ही देखेंगे, तुम्हारी तरफ ही नजरें जाएंगी, बस ऐसी होना, बीबी हो तो ऐसी बहुत ही स्मार्ट लग रही है, तो बस वो एकदम उसको अच्छा लगना चालू हो जाएगा। तो ऐसे झूठ है। फिर आपको समझो ऐसा होता है कि sex में वो सेटिस्फाइड नहीं है, तो आप sex में सेटिस्फाइड नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो सेटिस्फाइड नहीं है, आपका समझो जल्दी छूट जाता है या जल्दी गिर जाता है, मगर अभी वो उसकी बारी है अभी झूठ बोलने की, कौन सी कि नहीं नहीं मैं सेटिस्फाइड हूँ, मैं खुश हूँ, ऐसा बोलेंगे नहीं हो कि भाई नहीं नहीं मुझे ये चाहिए वो चाहिए करके। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया तो फिर वो बोलेंगी, किरकिर करेंगी, झगड़ा झंझट करेंगी, मगर ये सीधी बात नहीं करेंगी कि मुझे ये चाहिए, और कहीं झगड़ा झंझट हो जाएगा दूसरी एरिया में। यहाँ तो झूठी बोलेंगे कि नहीं नहीं मैं खुश हूँ, मैं सेटिस्फाइड हूँ, क्योंकि झूठ बोलना पड़ता है। हमारे कल्चर में औरतों ने sex की डिमांड करना या औरतों ने sex के बारे में बोलना चलता नहीं है। फिर शादी में बच्चे हो जाते हैं, अब बच्चे हो जाते हैं, एक बच्चा दूसरी दूसरा बच्चा हो जाता है, तो उसका शेप बिगड़ जाता है, साइज़ बिगड़ जाता है सब। तभी हस्बैंड को बोलना पड़ता है कि नहीं नहीं तू तो अच्छी दिखती है और अच्छा मतलब स्मार्ट दिखती है वगैरह, बोलना ही पड़ता है। या उसको तब मालूम पड़ता है औरत को कि अरे दो बच्चे होने के बाद में कि नहीं नहीं अपने को जो हस्बैंड चाहिए था वैसा आइडियल हस्बैंड जो मुझे मेरे सपनों का हस्बैंड नहीं है, अभी उसको सपना भी आ जाता है कि अभी ये जो है हस्बैंड, ये हस्बैंड मुझे नहीं चाहिए था, मुझे तो वो हस्बैंड चाहिए था जो मेरे सपनों का राजा था। और फिर तभी भी उसको झूठ बोलना पड़ता है, झूठ रहना पड़ता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है विवाह बाह्य संबंध। दोनों के भी हो सकते हैं विवाह बाह्य संबंध, एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप्स। और विवाह बाह्य संबंध है तो हो सकता है कि बॉस की सेक्रेटरी के साथ में संबंध है और सेक्रेटरी बॉस के साथ में संबंध है, तो एक दूसरे को थोड़ी घर में बोलते हैं कि भाई ऐसे संबंध है करके, मगर बताना ऐसा पड़ता है कि बिल्कुल कुछ है ही भी नहीं है। और दोनों अपने अपने इरादे से, अपने अपने हिडन एजेंडा से सेक्सुअल relationship रखते हैं। हो सकता है कि सेक्रेटरी जो है लेडी, उसको ना पैसा चाहिए मगर उसको कुछ मिलता होगा, प्रमोशन मिलेगा, उसका कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट अच्छा मिलेगा, उसको कुछ ना कुछ अच्छा फेवर मिलेगा बॉस की तरफ से, इसलिए वो आ, अपना सब कुछ देती है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उसको मज़ा आती है इसलिए देती है। ऐसा नहीं कि सभी सेक्रेटरी ऐसी है, एक उदाहरण के तौर पर मैं बोलता हूँ। बॉस का भी वैसा है, क्योंकि वाइफ के साथ में आठ आठ घंटे बॉस रहता नहीं है। वाइफ के साथ में तो रात में जाएगा, खाना खाएगा, सो जाएगा, सुबह उठेगा, नाश्ता करेगा, बाहर निकलेगा। सेक्रेटरी के साथ में ज़्यादा देर तक रहता है और वही बात होती है कि फिर झूठ बोलने की जब संबंध तैयार हो जाते हैं तो तारीफ़ करना, प्रशंसा करना, है ना, झाड़ पे चढ़ाना, ये तो बिल्कुल चने के झाड़ पे चढ़ाना, ये तो चलता ही रहता है और ये झूठ आपको बोलना ही पड़ेगा। सीधी बात जो करते हैं, जो हस्बैंड एकदम सीधी बात है, जो ज़्यादा रोमांटिक नहीं है, जो एकदम काम टू काम, मतलब जो काम करना है वही काम है, मतलब वर्क टू वर्क बिल्कुल जैसा करते हैं, तो वो कोई ज़्यादा पॉपुलर हस्बैंड नहीं होते हैं, वो एक ड्राई relationship में हो जाते हैं और फिर अकेले हो जाते हैं। इन शॉर्ट क्या है कि शादी में झूठ बोलना पड़ता है और झूठ बोलेंगे तो ही आपकी शादी अच्छी चलती है।
स्ट्रेट फॉरवर्ड लोगों को अच्छा लगता नहीं है। स्ट्रेट फॉरवर्ड कुछ भी बात अच्छी लगती नहीं है, मगर स्ट्रेट फॉरवर्ड जो बात करते हैं ना, सीधी बात जो करते हैं ना, वही सही बात होती है। बाकी तो झूठ, क्योंकि एक जगह आप झूठ बोलते हैं तो सही सभी जगह आप झूठ बोलेंगे और सभी जगह झूठ बोलेंगे, और एक बार मालूम हो गया कि आप झूठ बोलते हैं तो फिर लोग आपके ऊपर विश्वास करना छोड़ देते हैं। तो कितना भी आपने बोला झूठ, उस समय तो उसको लगा होगा कि ठीक है लेट आ गए, बॉस ने रोक दिया, मगर एक बार उसको मालूम पड़ गया नहीं है कि नहीं नहीं ये झूठ बोल रहा है, तो फिर नए प्रॉब्लम्स चालू हो जाते हैं। इसलिए कभी भी झूठ बोलना अवॉइड करना है, जो सीधी बात है वो करना है। सत्य सत्य है, सत्य हमेशा कड़वा होता है और सत्य कोई छुप के रहता नहीं है। वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर लोगों को शेयर करो। Thank you very much. Sex समस्याओं के बारे में मेरे काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं, उसका हमने एक ऑनलाइन वीडियो रिकॉर्डिंग करके वर्कशॉप एक कोर्स बनाया हुआ है। वो कोर्स जो है ऑनलाइन कोर्स, उसमें करीब करीब साठ वीडियोज़ हैं और उसमें हिप्नोटिज्म की भी है कि हिप्नोटिज्म के माध्यम से नपुंसकत्व, शीघ्र पतन ये कैसे ठीक करना और काफ़ी सारी सेक्स समस्याओं के बारे में जानकारी दी हुई है। वो समस्याओं की जानकारी से आपकी सभी सेक्स समस्याओं का समाधान हो सकता है। तो ये आप ऑनलाइन रिकॉर्डिंग कोर्स जो है, तो ये ऑनलाइन रिकॉर्डेड कोर्स आप हमारे ऐप से ले सकते हैं। उसका डिस्क्रिप्शन नीचे दिया हुआ है, लिंक दी हुई है ऐप की। और वैसे ही आप टेलीग्राम ग्रुप से आप यदि जुड़ जाते हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाते हैं या आप वेबसाइट से, तो आपको ये ऑनलाइन कोर्स के बारे में जानकारी हो जाएगी। ये ऑनलाइन कोर्स करके आपके सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। आप नीचे जो नंबर दिए उसके ऊपर भी कॉल करके वो ऑनलाइन कोर्स खरीद सकते हैं। इंस्टा मोजो की भी लिंक दी हुई है, उसमें आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.